Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Pakistan के मशहूर पत्रकार शोएब चौधरी को, जो कि इंटरव्यू लेंगे भारतीय शेरनी और हिंदुस्तान की बेटी दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंपॉर्टेंट और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
आज तक जस्टिन ट्रूडो जवाब नहीं दे पा रहा है, जवाब नहीं दे पा रहा है। और हम तो बार बार कह रहे हैं, मेरे जेम्स बॉन्ड भी कह रहे हैं, अरे जवाब तो दे दो, अरे जवाब तो दे दो। और कैसे सिर्फ दो मिनट के अंदर जस्टिन ट्रूडो के चुन्नू मुन्नू को गृह मंत्रालय से निकाला गया और कहा गया कि सिर्फ 24 घंटे का वक्त है बेटा, निकल जाओ भारत से, निकल जाओ। और मुंह बनाता हुआ निकला। लेकिन अब फिर फिर गोटियां बैठाने के लिए तैयार है जस्टिन ट्रूडो कि बस कैसे भी करके मोदी जी मान जाएं, थोड़ा सा, थोड़ी सी रियायत कर दें। तो आज भारत बहुत फक्र महसूस होता है, बहुत फक्र महसूस होता है शोएब कि कहीं भारत ऐसी जगह पर खड़ा था कि जब मनमोहन सिंह जी जाते थे किसी विदेश यात्रा पर तो वो पीछे खड़े होते थे और सर झुकाकर खड़े होते थे, तो बहुत बुरा लगता था। फिर हमें, हम भी कमजोर हो जाते थे, भारत की जनता भी कमजोर हो जाती थी। लेकिन अब जब बॉस खड़ा होता है और जब जाते हैं वो द बॉस बन करके और सबसे प्रिय नेता दुनिया के बन करके जाते हैं हमारे मोदी जी, हमारे भारत के प्रधानमंत्री, तो हमारा भी कलेजा चौड़ा होता है। अब बात आती है कि क्या क्या Pakistan को भी मालदीव्स की तरह, कतर की तरह, अरब की तरह
जी नाजिया जी, इधर एक चीज एक चीज मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि देखें, जैसे आपने बात की कनाडा की, क्या सेम कनाडा वाली मिस्टेक आपको जर्मनी करता नहीं दिखाई दे रहा? और मतलब मैं खुद वो स्टेटमेंट दे के हैरान हुआ कि भाई Arvind Kejriwal साहब को अरेस्ट किया और उसके ऊपर जर्मनी से स्टेटमेंट आई। थोड़ा सा मैंने सोचा कि यार या तो ना तो ये मजहबी इशू है, ना ही कोई ऐसा इशू है कि किसी दूसरी कम्युनिटी को डिस्टर्ब किया गया। मतलब होता है फिर कहीं ना कहीं कोई दूसरा कंट्री इन्वॉल्व होता है कि भाई देखो मिनोरिटीज पे जुल्म है तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए, कहीं कुछ समझ आता है। मतलब इंटरनल पॉलिटिक्स में जर्मनी की स्टेटमेंट आना, वो आपको नहीं लगता कि सेम वही मिस्टेक कर रहा है जो कनाडा ने की थी?
कर कर तो रहा है। और मैं क्योंकि फॉरेन पॉलिटिक्स और जियो पॉलिटिक्स में काफी एक्टिव रहती हूँ तो कर तो रहा है, और वही मिस्टेक कर रहा है जो कतर ने किया, वही मिस्टेक कर रहा है <coughs> जो कभी ईरान ने किया, वही मिस्टेक कर रहा है जो Pakistan कंटिन्यू कंटिन्यूअसली करता है, वही मिस्टेक कर रहा है जो मालदीव्स ने किया। और मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रही हूँ शोएब कि आने वाले आ, मेरे ख्याल से 20-25 दिन के अंदर फिर घुटने में भी घुटने घुटने टेकेगा और, और कुछ नहीं करेगा। अब मैं आपके इस चैनल के माध्यम से लोगों को ये बता देना चाहती हूँ कि जो लोग जनता के को धोखा देते हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी बन करके जो जनता के रिप्रेजेंटेटिव बनकर के जनता को धोखा देते हैं, उनकी जगह जेल की सलाखें ही होती हैं। अब मैं आपके सामने आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal जी का चिट्ठा खोलूंगी, थोड़ा सा खोलूंगी, हालांकि मेरे पास तो उनकी पूरी फाइल पड़ी हुई है, लेकिन मैं चिट्ठा खोलूंगी सिर्फ थोड़ा सा। Arvind Kejriwal जी आम आदमी पार्टी के छह मंत्री जो हैं, छह उनके नेता जो हैं, बड़े नेता, दिग्गज नेता, जैसे एमएलए धर्मेंद्र कोहली, उसके बाद फिर आ, आ, मयंक गांधी, छह बड़े दिग्गज नेता मोलेस्टेशन, गैंग रेप, रेप के चार्जेस में है। चलिए ये हो गया। Aam Aadmi Party MLA fake PAN card बनवाता था, जिसके कई नेता जेल के अंदर हैं। उसके बाद फिर Aam Aadmi Party terrorist nexus, Aam Aadmi Party का एक एमएलए अजमल कसब को डिफेंड करने के लिए सर्वोच्च न्यायपालिका में खड़ा हो गया था।
और Pakistan में Pakistan में आम आदमी पार्टी और Arvind Kejriwal साहब के बारे में क्या इमेज है वो भी आप ही आप डिटेल से बताएंगे।
Arvind
उसके बाद वो मैं आपको बताऊंगा कि Pakistan में जैसे नरेंद्र मोदी साहब का एक इमेज है, अच्छा है बुरा है, लेकिन एक मीडिया ने जो पोर्ट्रे किया है सेम उसी तरीके से आम आदमी पार्टी का जो इमेज, इमेज Pakistan में है वो मैं आपको जरूर बताऊंगा, देखने वालों को बताऊंगा। आप पहले अपनी बात कंप्लीट करिए। जी।
Aam Aadmi Party onion scam, प्याज का स्कैम, अठारह रुपए केजी लेता था और तीस रुपए केजी ब्लैक में खरीद बेचता था। क्या क्या छुपाना चाहता है Arvind Kejriwal और लोगों को धोखा कहां कहां से दे रहा था। 49 झूठ, 49 लाइज ऑफ Arvind Kejriwal, जिसमें से मैं सारा तो नहीं बताऊंगी लेकिन कुछ जरूर बताऊंगी। जब केजरीवाल का झाड़ू यात्रा ओखला के बाटला हाउस में चल रहा था, तो ओखला पर बाटला हाउस सबको पता है, गूगल सर्च किया जाएगा। उन टेररिस्टों को जब गोली लगी थी तो उसके उसकी बीवियों से मिलकर के Arvind Kejriwal हाथ जोड़ करके माफी मांगता है और कहता है गलती से गोली लग गई थी। Arvind Kejriwal वो है जो फार्मर जो जो प्रोटेस्ट करते हैं उनमें से उस फार्मर योगेश दहिया को सपोर्ट करता है जो 300 करोड़ का स्कैम करता है, और फिर आम आदमी पार्टी Arvind Kejriwal उसको टिकट भी दे देता है सहारनपुर से। आम आदमी पार्टी का Arvind Kejriwal एक ऐसा व्यक्ति है जो शराब घोटाला करता है और दवा और दारू का प्रचार तो ऐसे करता है माइक पर और जीप पर जैसे लगता है कि दारू ना हुआ भाई कुछ और ही और ही वो प्रसाद या या फिर वो कुछ फातिया का वो मिठाई बांट रहा हो। Arvind Kejriwal को।
शराब ने डुबा दिया, Arvind Kejriwal को शराब ने बर्बाद कर दिया। आपको पता है हर एक कॉम्प्लेक्स में, हर एक अपार्टमेंट में, हर एक गली में, हर एक कूचे में शराब वो ऐसे बेचवा रहा था, ऐसे बेचवा रहा था जैसे मानो कि वाकई में सिरदर्द की दवा बेचवा रहा था, वाकई में जड़ी बूटी बेचवा रहा था। हर एक कॉम्प्लेक्स में एक दारू पर एक दारू मुफ्त, एक दारू पर एक दारू मुफ्त, वो ऐसे, और पूरे युवा को उसने बर्बाद कर डाला था, पूरे युवा को वो बर्बाद कर डाला था। अब मैं आती हूँ, हालांकि 49 लाइज जो है ना वो मेरे पास शोएब पूरा सीरियल वाइज लिखा हुआ है, पर इतना समय नहीं है कि हम आपके साथ 2 घंटे करें। Delhi BJP accused AAP government, Aam Aadmi Party government of rupees 800 crore panic button scam, 800 crore का पैनिक बटन स्कैम। उसके बाद आते हैं शीश महल पे। आम आदमी पार्टी जब अन्ना हजारे साहब के साथ बैठ करके, उनके बगल में बैठ करके जब ये बड़ा बड़ा बयान देता था, भ्रष्टाचार के खिलाफ है Arvind Kejriwal, भ्रष्टाचार के खिलाफ है, और कांग्रेस ने भ्रष्टाचार करके पूरे पूरे भारत को बर्बाद कर दिया है, तो उस वक्त लोगों को भी ऐसा एहसास हुआ था कि नहीं, Arvind Kejriwal पढ़ा लिखा इंसान है और वो बहुत अच्छा काम करेगा। और जनता ने बहुत खुशी खुशी उसको चुन करके, और खास करके गरीब जनता ने उसको चुन करके उसको सीएम के पद पर बैठा दिया। और जैसे ही वो सीएम के पद पर बैठा, 2-3 महीना ना, तो उसने इतना ड्रामा किया, इतना ड्रामा किया कि वो एक आम आदमी है, वो एक जनता का के बीच का आदमी है, वो पैर में चप्पल पहनता है, वो गर्मी सड़ी हुई गर्मी में भी मफलर पहनता है, वो वो बहुत मामूली से शर्ट पहनता है। उसके बाद वाई प्लस सिक्योरिटी चाहिए। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस में वो ऐसे नहीं जाएंगे, उनको वीवीआईपी, उनको इनविटेशन चाहिए। वो ऑटो पे बैठने वाला 3 महीने पहले Arvind Kejriwal, और पुलिस को कहने वाला कि मुझे सिक्योरिटी नहीं चाहिए, फिर भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी पर कटाक्ष करने लगा कि भारत का प्रधानमंत्री तो मुझे सुरक्षा ही नहीं दे रहा है। Arvind Kejriwal का बेटा मामूली सा शर्ट पहन करके घूमता है, और हमें भी लगा कि भाई बाप मामूली सा है तो बेटा भी मामूली सा है, पर उस मामूली से शर्ट के पीछे बड़ा, बहुत बड़ा उसका बेटा स्कैम बाज, 2 ट्रेडमिल से महीने में 20 लाख से ऊपर रुपया कमाता था। अब आप भी शौक हो गए कि 2 ट्रेडमिल से 20 लाख रुपए ऊपर कैसे कमाया जा सकता है। तो ये गुण Arvind Kejriwal के बेटे के अंदर था। उसने एक बिजनेस स्टार्ट किया जिसमें उसने 2 ट्रेडमिल खरीदा और अपने ही पिता चीफ मिनिस्टर के घर शीश महल पे वो ट्रेडमिल उसने भाड़े पर दिया और 20 लाख रुपए चीफ मिनिस्टर ऑफिस से वो उठाता था इनवॉइस के साथ, 2 ट्रेडमिल पे। तो Pakistan के युवा भी ऐसा कर सकते हैं, 2 ट्रेडमिल पर 20 लाख से ऊपर कमा सकते हैं। तो ये घोटाला, और जब ऑपरेशन शीश महल हुआ तब पता चला कि भाई 8-8 करोड़ के कर्टन लगे हैं, बीस-बीस करोड़ के बाथरूम के नल लगे हैं, पैंतालीस-पैंतालीस करोड़ के शामियाने और लाइट लगे हैं। तब समझ में आया कि भ्रष्टाचार जो है ना वो इंसान की रगों में होता है, इंसान की रगों में होता है। कोई मामूली आदमी भ्रष्टाचार नहीं करेगा, ये कहीं पर लिखा हुआ नहीं है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है शोएब कि हम, हमारी जो अपब्रिंगिंग होती है ना, हमारी जो परवरिश होती है ना, वो हमें अच्छा बनाती है, वो हमें खास बनाती है और वही हमें क्रिमिनल बनाती है और वही हमें आम बनाती है। ये जुबान गालियां भी दिलवा सकती है, ये जुबान तालियां भी दिलवा सकती है। तो Arvind Kejriwal को पहले तालियां मिली थी, फिर उसके करतूत ने, उसकी जुबान ने उसको गालियां भी दिलवाई। और आज दिल्ली के लोग, क्योंकि आप सबको पता है कि मैं हफ्ते में दो दिन तीन दिन मैं दिल्ली में ही रहती हूँ, आज दिल्ली के लोग तुमको पता है पटाखे फोड़ रहे हैं और मिठाइयां बांट रहे हैं आपस में। वही ऑटो वाला जो Arvind Kejriwal का सबसे बड़ा भक्त था, वही गली कूचे वाले लोग जो Arvind Kejriwal के सबसे बड़े भक्त थे, आज मिठाइयां बांट रहे हैं, आज एक दूसरे को रंग लगा रहे हैं कि भैया दिल्ली का सबसे बड़ा चोर जेल।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे Nazia Khan जी ने Arvind Kejriwal को तो पूरी तरह से लपेट के उधेड़ ही दिया। और Nazia Khan जी की एक बात बड़ी मजेदार लगी कि केजरीवाल शराब को ऐसे बेच रहा था जैसे दारू नहीं दवा हो। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और एक बार फिर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।